नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने देश को संबोधित किया और बताया कि क्यों और किन परिस्थितियों में आर्टिकल 370 जो कि जम्मू-कश्मीर को स्पेशल राज्य का दर्जा देता था उसे ख़त्म करना पड़ा है। किस तरह से 35A की वजह से लोगों को वहाँ पे दिक्कतें हो रही थी, बेटियों को दिक्कत हो रही थी और कोई वहाँ पे न बस सकता था, न संपत्ति खरीद सकता था, न रोजगार हासिल कर सकता था। लेकिन जो उन्होंने इस संदर्भ में सबसे महत्वपूर्ण बात कही, जिसको कि लोकसभा और राज्यसभा में गृह मंत्री अमित शाह ने भी कहा था कि जो भी जम्मू और कश्मीर के लिए व्यवस्था की गई है, यानी उसको संघ शासित प्रदेश बनाया गया है, वो एक लिमिटेड पीरियड के लिए बनाया गया है। जैसे ही वहाँ के हालात सामान्य होंगे और विकास की रफ्तार ये तेज़ी पकड़ेगी, वैसे ही हम वहाँ पे जो है उसको पूर्ण स्टेट बनाएंगे। उन्होंने जो महत्वपूर्ण बात बताई वो ये बताई कि हाल के दिनों में जो अब वहाँ पे राज्यपाल शासन लागू हुआ और इन 4-5 महीनों का जो एक्सपीरियंस हुआ वो बहुत अच्छा रहा कि राज्यपाल शासन में जो है सुशासन यानी गवर्नेंस बहुत अच्छा था, भ्रष्टाचार पे भी कमी आई और इसके अलावा जो है वहाँ पे विकास कामों में तेज़ी आई। और इस एक्सपीरियंस से ये सोचा गया कि यदि ये यूटी रहे कुछ दिनों के लिए तो जम्मू-कश्मीर के हालात सुधर जाएंगे, क्योंकि वहाँ के जो नियम कानून बने हुए थे, जो स्पेशल स्टेटस यानी कि 370 और 35A की वजह से मिला हुआ था, तो बहुत सारे कानून लागू ही नहीं हो पाता था। ये कहाँ का न्याय है कि जो सफाई कर्मचारी हैं उनके बच्चे सफाई कर्मचारी ही नहीं हो, सफाई कर्मचारी ही रहेंगे, और जो वहाँ पे 1954 से पहले आ भी गए थे या बाद में पहुँचे, उस दौरान जो भी आए उनको नागरिकता नहीं मिली। ढेर सारे लोग जो शिफ्ट हुए वहाँ पे किन्हीं तकनीकी वजह से नहीं मिली। तो सारी बातें उन्होंने गिनाई और ये बताई कि फ़िलहाल की परिस्थितियों में जम्मू-कश्मीर को यूटी का दर्जा देना ही उचित था ताकि वहाँ पे विकास की गंगा बहाई जा सके। लेकिन जो भी व्यवस्था की गई है, जिस तरह से कि धारा 370 अस्थायी था, लगभग उसी तर्ज पे जो उसको यूटी का दर्जा दिया गया है वो भी अस्थायी है। जैसे ही सब कुछ सामान्य होगा वैसे ही उसे पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया जाएगा। हम इस खबर पे बने हुए हैं, जो भी और अपडेट होगा हम आपको अपडेट कराएंगे। आप देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर।
इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।